जीत की खातिर जुनून चाहिए, जिसमें उबाल हो ऐसा खून चाहिए। ये आसमां भी आएगा ज़मीं पर, बस आपके इरादों में जीत की गूंज चाहिए। तो साथियों, आपको भी जीत की गूंज को बरकरार रखना है और बिल्कुल होश में और जोश में रहना है। आज की आपकी क्लास शुरू करते हैं। क्लास नंबर आपका 26 हो चुका था, 27 होगा आज आपका। अभी तक आपने देख लिया था साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज और मिश्रधन वगैरह निकालना, जब ब्याज वार्षिक दिया हो, एनुअल दिया हो और हाफ ईयरली दिया हो, ये सब आपने देखा था। इसके अलावा जब ब्याज तिमाही दिया हो तब भी आपने देख लिया ये भी चीज़। तो दोस्तों आज हम बात करते हैं कुछ अलग तरह का, जब इसमें ढेर सारी चीज़ें दी गई हों तब कैसे करेंगे। देखिए कुछ ऐसे भी सवाल आपके बनते हैं, जैसे मैं एक एग्जाम्पल आपको सवाल पढ़ के बता देता हूँ, आप लोग सुन लीजिए। यदि प्रथम वर्ष के वार्षिक ब्याज की दर चार परसेंट, द्वितीय वर्ष के लिए पाँच परसेंट तथा तृतीय वर्ष के लिए छः परसेंट हो तो तीन वर तो दस हज़ार रुपये का तीन वर्षों का चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात कीजिए। मतलब आप ये समझो कि दस हज़ार रुपये का हमें चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात करना है, लेकिन पहले साल की ब्याज अलग है, दूसरे साल की अलग है, तीसरे साल की अलग है। अगर इसमें सीधा सीधा कहता कि चार परसेंट ब्याज है तब तो ठीक था, लेकिन अगर तीन साल है, तीनों में अलग अलग साल ब्याज ली जाएगी या दी जाएगी तो फिर अलग कहानी हो जाएगी। और उसके लिए आप ये ट्रिक लगाओगे, A equal P into one plus R one upon hundred की पावर टी, उसी तरह से one plus R two upon hundred की पावर टी टू, ऐसे ऐसे बढ़ाते जाओगे। यहाँ पर ए का मतलब है वही आपका मिश्रधन और पी का मतलब है मूलधन, ठीक है। आर का मतलब रेट और टी का मतलब समय, सभी मान रखेंगे और आ जाएगा। चलिए अब क्वेश्चन करके आपको दिखाते हैं। अगर आप इस अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से कर लें और बेल आइकन प्रेस करें और क्लास को पूरा एंड तक देखना। अगर आपको पढ़ना है तो भैया पूरा देखोगे, सब समझ में आएगा, गारंटी हमारी होगी, लेकिन पूरा देखना। प्रश्न आपके सामने आ चुका है, ध्यान दीजिए और अच्छे से समझिए। कह रहा है कि दस हज़ार रुपये का तीन वर्षों के लिए चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात कीजिए। कितना अमाउंट है? टेन थाउजेंड रुपीज है। और आगे कह रहा है कि यदि पहले वर्ष की ब्याज की दर चार परसेंट हो, दूसरे वर्ष की ब्याज की दर पाँच परसेंट हो तथा तीसरे साल की ब्याज की दर छः प्रतिशत हो, मतलब तीनों साल की ब्याज दर अलग अलग है, तो कह रहा कि चक्रवृद्धि मिश्रधन ज्ञात कीजिए। बहुत ही आसान है, लिख लो जो जो चीज़ें दी गई हैं, सिंपल सा आप इन्हें छाप लीजिए। इधर साइड में मैं लिख लेता हूँ क्या क्या दिया है। यहाँ पे आप लिख लो साइड में दिया है, देखो भैया क्या क्या दिया है। सबसे पहले तो हमें मूलधन दिया है, वो कितना दिया है? दस हज़ार रुपया।
अब बात आती है दर और समय। देखो यहाँ पर दर एक नहीं, सब अलग अलग है। तो यानी पहला जो है वह आर वन है, आर वन कितना है चार परसेंट, दूसरा are to जितना है वो है पाँच परसेंट और आर थ्री कितना है छः परसेंट। इसी तरह अगर समय की बात करें तो आप देखो कह रहा कि पहले वर्ष की जो ब्याज दर है वो पाँच चार परसेंट है, दूसरे की पाँच, तीसरे की छः है। मतलब यहाँ पर सब साल अलग अलग है, सबकी ब्याज अलग अलग निकलेगी। तो आप ये कह सकते हो यहाँ पर इसी सीरियल में कि टी वन, टी टू और टी थ्री सभी क्या है, वन वन ईयर है। मतलब आप समझ रहे हो ना, देखो ये टी वन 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 हो जाएगा, टी टू भी वन हो जाएगा और टी थ्री भी वन हो जाएगा, मतलब सब एक एक, समझ गए ना, एक एक वर्ष। ये चीज़ आप ऐसे लिख लोगे। इसके बाद अब आगे देखना, इसको लिखने के बाद क्या होगा ध्यान दीजिएगा। जितने भी मान आपको दिए गए हैं, मूलधन, प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि P, R one, R two, R three, T one, T two, T three, सारे मान इसमें रख करके आपको कैलकुलेशन करना है, हल करना है। उसके बाद आपका आंसर दौड़ के आ जाएगा। चलिए मैं इसमें रख के दिखाता हूँ। यहाँ पर ए ऐसे लिख दोगे, इधर साइड थोड़ा कम दिख रहा होगा ना, किनारे थोड़ा कम दिख रहा है ना, सही दिख रहा है, चलो बता देना अगर कोई दिक्कत होगी तो। उसके बाद P का वैल्यू यहाँ पे रखेंगे भैया, दस हज़ार दिया बाबू, कितना, दस हज़ार, मतलब चार शून्य लगाएंगे। और ये ऐसे बना लेंगे कोष्ठक, वन प्लस आर वन, पहले ब्याज चार थी, चार परसेंट, तो आर वन चार, और ये कोष्ठक ऐसे बंद हो जाएगा, ये इधर से बंद हो जाएगा। टी वन एक साल है तो एक रख दो, इधर one plus R two, R two पाँच, ये सौ, ये एक रहेगा, एक से कोई मतलब ही नहीं है। वन प्लस छः बटा सौ, ये भी एक रहेगा। इस तरह से इसको बंद कर दो। अब इन्हें हल करना हमें सिंपल सा है। आप एक काम करो, पाँच से और चार से और छः से सबसे पहले सौ को डिवाइड कर दो एक बार, जिससे थोड़ा छोटा हो जाए। उसके बाद इसको हम ऊपर ले चल के हल करेंगे, क्वेश्चन मिटा देंगे, ठीक है कि नहीं मिटाएं क्वेश्चन? अच्छा नहीं मिटाएंगे क्वेश्चन, चलो ठीक है, मैं साइड में करके आपको दिखा देता हूँ बिना मिटाए हुए। चलिए देखिए, इसको मैं यही नीचे और भी हल कर सकता हूँ, अभी मैंने जगह बना लिया है। देखो भैया, यहाँ पर ए बराबर लिख दोगे बाबू, ये दस हज़ार ऐसे लिख दो, इसमें कोई बदलाव नहीं करना। और इनको अभी यहीं आप सिंप्लीफाई कर सकते हो, बाद में निकालोगे थोड़ा बड़ा हो जाएंगे, याद रखना, इसलिए इसको हम यहीं सिंप्लीफाई कर देंगे, क्योंकि हमें शॉर्टकट करना है ना थोड़ा सा। तो चार एक कम चार ये कटेगा तो पच्चीस चौका सौ होता है, पच्चीस कम पच्चीस एक छब्बीस, तो ये हो जाएगा छब्बीस बटा पच्चीस, ठीक है। बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, मैं इधर साइड बैठ जाता हूँ, ठीक है। अब चलो इनको काटोगे पाँच से, पाँच एक कम पाँच, ये बीस हो जाएगा, बीस एक कम बीस, एक इक्कीस, ये इक्कीस बटा बीस हो जाएगा। इनको काटोगे बच्चा दो तिहाई छः, पचास एकम पचास और तीन तिरपन बटा पचास, ये कुल मिला के इतना बन गई पूरी कहानी।
इनका गुणा कर लो, काट पीट दो, जो भी हो सके कर दो। ये दो जीरो से दो जीरो यहाँ से कट गया, ये लो। अब ये केवल और केवल सौ बचा है। उधर साइड में ऊपर ले चल के हल कर सकता हूँ, साइड में आपको दिख रहा है ना क्लियर, यानी मैं मिटा सकता हूँ जहाँ तक मैंने लिखा है वर्ष महीना ना। चलो ठीक है, टेंशन नहीं लेना, अभी मैं जूम करके दिखा दूंगा एक एक जगह। चलिए इसको मैं मिटा देता हूँ, ठीक है। अब ध्यान देना आप लोग, अभी मैं जूम करके दिखा दूंगा जहाँ पे नहीं दिख रहा होगा, फिर मैं हट जाऊंगा आपके रास्ते से, आप पूरा देख लेना अच्छे से। चलो अब देखो समझो, यहाँ पे हंड्रेड बचा है तो हम यहाँ नए सिरे से करेंगे ए बराबर, देखो समझो हंड्रेड और ये twenty six twenty one fifty three, ये हंड्रेड बाहर ही रहेगा, अंदर में जो भी है इनको ऐसे रहने दो, twenty six twenty one fifty three. हाँ नीचे क्या है भैया, नीचे देखो पच्चीस, यहाँ समझो क्या क्या बचा है, पच्चीस बचा है, ये दो बचा है, ये पाँच बचा है, क्योंकि और तो मैंने काट दिया था ना, तो ये लो पच्चीस दो और ये पाँच, ठीक है, इतना ठीक है, इसमें किसी को कोई हैरानी परेशानी नहीं ना। अब देखो आप एक काम करो, इनको आप और भी अभी काट सकते हो, पच्चीस से काट दो ये चार आएगा, काट के देखो, ये दो से काट दो ये दो आएगा, ठीक है। यानी ए बराबर अगर हम बड़ा करें तो बहुत बड़ा हो जाएगा, नहीं तो आप कैलकुलेशन कर लोगे फास्ट तो ये क्लियर हो जाएगा। ये इसको लिख लो, ये छब्बीस गुणा इक्कीस गुणा तिरपन, नीचे सिर्फ और सिर्फ पाँच अटक रहा है, इनका सबका गुणा करोगे भाग दोगे करके आप देख लो लगभग ग्यारह हज़ार पाँच सौ कुछ आएगा ना। सिंप्लीफाई कर लोगे ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं ना, बता देना अगर कोई प्रॉब्लम होगी तो। चलिए मैं थोड़ा पास से दिखा देता हूँ। इनको हल करोगे आप तो ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर दशमलव बीस पैसा लगभग में आएगा। तो ए बराबर आप लिख दोगे ग्यारह हज़ार पाँच सौ पचहत्तर दशमलव ये बीस रुपया, ये क्या होगा आपका मिश्रधन हो जाएगा, ठीक है। अब ये कैसे आया, आपको कैलकुलेशन आना चाहिए, जोड़ घटाना गुणा भाग आना चाहिए, इसमें और कुछ नहीं था, कैलकुलेशन आपका फास्ट होना चाहिए। एक नज़र में इनको पूरा देख लीजिए, एक बार में देख लीजिए, मैंने सब कुछ दिखा दिया। चलो नोट कर लो फटाफट, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। इसके बाद फिर आगे बढ़ते हैं। अगला टाइप का तो हम आपको देंगे, लेकिन इस पर अभी हम आपको कुछ क्वेश्चन देंगे खुद से करना, ठीक है। चलो ध्यान से समझिए, अभी आप खुद से भी करोगे, ये हो गया, इसी ट्रिक पर आप खुद से भी ट्राई करेंगे। चलिए एक्सरसाइज के लिए आप प्रश्न लिखिए, मतलब आप खुद से ट्राई करेंगे भाई, हम ही सब कुछ नहीं करेंगे, जितना अभ्यास करोगे उतना बेहतर होगा। करत करत अभ्यास से जन्मत हो तो सुजान, सुने हो ना इसको। चलो तो ये जो दस हज़ार रुपया था अपने लिए आठ हज़ार रुपया लिख लो बस। आठ हज़ार रुपया का तीन वर्षों के लिए, भाई तीन तो रहेगा चूंकि सूत्र और हमारी ट्रिक उसी टाइप की है। तीन वर्षों के लिए जो है वो चक्रवृद्धि मिश्रधन हमें ज्ञात करने हैं, लेकिन पहले वर्ष की जो ब्याज दर यहाँ चार परसेंट थी वो हमारी सात परसेंट है। दूसरे साल की ब्याज दर यहाँ पर आठ परसेंट है, भाई महंगाई बढ़ गई ना। तीसरे दर की ब्याज दर नौ परसेंट हो तो आप चक्रवृद्धि मिश्रधन फाइंड कीजिए। चलिए फटाफट करके और बताना, जैसे मैंने किया वैसा ही करना है आपको, केवल ब्याज दर बदली है और प्रिंसिपल अमाउंट चेंज हुआ है, बाकी सब कुछ वही है। चलो जल्दी से करके और फिर मुझे बता दो फटाफट, जल्दी करो भाई, बहुत जल्दी करिए। और अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे डेमो के रूप में देख पा रहे हैं या फेसबुक पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पेज को लाइक अवश्य करें, ये आपकी जिम्मेदारी है। उसके बाद चलिए फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसको कर लेंगे ना आप लोग, एक्सरसाइज खूब ज़्यादा से ज़्यादा करिए। चलिए तो ये आठ हज़ार की जगह पे अठारह हज़ार लिख लो भैया, एक सवाल और करना, इसी में तीसरा टाइप बना लो, इसको अठारह हज़ार लिख लो, ये तीन वर्ष के लिए है। और ये ब्याज की दर पहले दो परसेंट, मान लो कि अब नया साल आ गया, सब कुछ सस्ता हो गया, दो परसेंट, तीन परसेंट और चार परसेंट है। अब इसको भी करके मुझे बताना मिश्रधन। सभी बच्चे अगर इसे यूट्यूब पे जो भी बच्चे डेमो देख पा रहे हैं वो कमेंट जरूर करेंगे यूट्यूब पे आके। और अगर आप इसे रेगुलर क्लास के रूप में PVRstudy app में देख रहे हैं तो भैया आपकी जिम्मेदारी है बाबू क्या कि आप ईमानदारी से पढ़िए, रेगुलर पढ़िए और नोट्स बनाइए, जिससे कि आप अपने एग्जाम अच्छे से क्रैक कर सकें और पास हो सकें, नौकरी मिल सके, सिलेक्शन हो सके। इतना देख लीजिए, नंबर नोट कर लीजिए भैया, जिसको लिखना है फटाफट लिख लो, ठीक है। मिलते हैं फिर अभी अगले क्वेश्चन में, जल्दी से तुरंत, जाना नहीं कहीं।
स्टूडेंट हम आपको अगला क्वेश्चन तो करवाते हैं, लेकिन आप देख रहे हो सिग्नल लॉस हो गया, मतलब ये ब्रॉडबैंड बंद हो गया, इसमें इंटरनेट नहीं आ रहा है, तो इस वजह से अब हम इस क्लास को यहीं पे एंड कर रहे हैं। माफ़ी चाहते हैं आप लोगों से। आ, देखो ये लाइट कहीं से मतलब कुछ इंटरनेट डिस्क मतलब गड़बड़ हो चुका है, ये रेड कलर का ये जो जल रहा है ना लॉस वाला, ये नहीं जलना चाहिए, इस वजह से अब इसके आगे नहीं चलेगी। इसके आगे आप सभी देखेंगे कल अगली क्लास में, तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। इंटरनेट आज गड़बड़ हो गया, इस वजह से नहीं चल रहा है।